जीतू नाम का एक प्यारा सा बच्चा था। उसके घर के बाहर चिड़िया का एक घोंसला था। जीतू उस चिड़िया से बहुत प्यार करता था। हर रोज़ उसके लिए दाना डालता और एक कटोरी में पानी भर कर रखता था। चिड़िया भी जीतू को पहचानने लगी थी। जीतू जैसे ही स्कूल से वापस आता, चिड़िया फुर्र से उड़कर आती और जीतू के चारों ओर फुदकने लगती। चिड़िया और जीतू की दोस्ती एकदम पक्की हो गई थी। जीतू को सबसे ज़्यादा खुशी तब होती जब वो चिड़िया अपने घोंसले में नन्हे से अंडे देती। जीतू बेसब्री से इंतज़ार करता रहता कि कब उन अंडों से बच्चे बाहर निकलेंगे। थोड़े बड़े हो जाने पर चिड़िया के बच्चे तो घोंसला छोड़कर दूसरी जगह चले जाते, पर चिड़िया उस जगह को छोड़कर कहीं नहीं जाती थी। उसे भी उस जगह और जीतू से बहुत लगाव हो गया था। एक दिन शाम को जीतू घर के आँगन में बॉल से खेल रहा था। तभी अचानक उसकी बॉल जाकर घोंसले को लग गई। घोंसला टूटकर ज़मीन पर गिर गया। घोंसले के तिनके ज़मीन पर बिखर गए और चिड़िया चींची करके रोने लगी। चिड़िया के रोने की आवाज़ सुनकर माँ बाहर आई। घोंसले को टूटा हुआ देखकर माँ बहुत दुखी हुई और कहने लगी, ओह, बेचारी चिड़िया ने कितनी मेहनत से घोंसला बनाया था। एक एक करके कितने तिनके बीन कर लाई थी। कुछ ही दिनों के बाद घोंसले में अंडे देने वाली थी, पर एक ही झटके में इसकी इतनी मेहनत बेकार हो गई। जीतू तो टूटा हुआ घोंसला देखकर पहले ही बहुत दुखी था। माँ की बात सुनकर बोला, ओह, बेचारी चिड़िया, ये सब मेरी वजह से हुआ है। मेरी ही बॉल से चिड़िया का घोंसला टूट गया, इसलिए मैं अपनी गलती को सुधारूँगा। माँ ने पूछा, लेकिन अब तुम कैसे इसे सुधार पाओगे? जीतू ने जवाब दिया, मैं चिड़िया के लिए नया घोंसला बनाऊँगा। तब माँ ने जीतू को समझाया, लेकिन बेटा, तुम्हारे बनाए घोंसले में चिड़िया नहीं बैठेगी और ना ही उसमें अंडे देगी। जीतू बोला, वाह माँ, तुम भी क्या बात करती हो। मैं इतना बढ़िया घोंसला बनाऊँगा कि चिड़िया देखती रह जाएगी। वो आराम से उसमें बैठेगी और अंडे भी देगी। अब माँ कुछ नहीं बोली। उन्होंने सोचा, जीतू को ये काम करके देखने दो, आखिर वो चिड़िया की मदद ही तो करना चाहता है। इस बहाने वो एक नया काम भी सीख लेगा।
अगले दिन स्कूल की छुट्टी थी। जीतू सुबह से ही घोंसला बनाने के काम में जुट गया। उसने बगीचे से सूखे तिनके इकट्ठा किए। कुछ छोटी छोटी टहनियाँ और थोड़ी सी पत्तियाँ लेकर आया। एक बेकार पड़े हुए तार से उसने घोंसले का सांचा तैयार किया और फिर उसमें आड़े तिरछे करके तिनके लटकाए। कई घंटों की मेहनत के बाद जैसे तैसे घोंसला तैयार हुआ। तब जीतू ने घोंसले के अंदर मुलायम रुई बिछा दी। वैसे तो घोंसला बाहर से देखकर बहुत सुंदर नहीं लग रहा था, लेकिन अंदर से बहुत आरामदायक और मुलायम था। जीतू ने खुशी खुशी घोंसला उसकी जगह पर लटका दिया। उसने सोचा जब चिड़िया आएगी, घोंसले को तैयार देखकर खुशी से फुदकने लगेगी। फिर वो इस घोंसले में नन्हे नन्हे अंडे देगी, उनसे बच्चे निकलेंगे, चींची करके बोलेंगे और घर में फुदकेंगे। लेकिन जीतू के सारे सपने बेकार हो गए। शाम को जब चिड़िया वापस आई तो उसने नए घोंसले का एक एक तिनका निकालकर ज़मीन पर फेंक डाला। जीतू दौड़ा दौड़ा माँ के पास गया और रोता हुआ बोला, माँ, चिड़िया ने तो पूरा घोंसला ही नोच कर नीचे फेंक दिया। तब माँ ने जीतू को कहा, बेटा, मैंने तो तुम्हें पहले ही समझाया था, ये सभी जीव जंतु इतने छोटे होते हुए भी अपना काम खुद करते हैं, अपनी ज़रूरतों को पूरा करने के लिए खुद मेहनत करते हैं। ये इंसानों की तरह आराम तलब और आलसी नहीं होते, किसी पर निर्भर नहीं रहते। तब जीतू ने कहा, तो माँ, मेरी आज की पूरी मेहनत बेकार चली गई? माँ ने समझाया, नहीं बेटा, तुम्हारी मेहनत बेकार नहीं गई। तुमने घोंसला बनाने का सारा सामान एक जगह पर इकट्ठा करके चिड़िया की मदद ही की है। और तुम्हें एक अच्छी बात भी सीखने को मिली कि अपना काम दूसरों से करवाने की आदत अच्छी नहीं है, हमें अपना काम खुद करना चाहिए। जीतू अब माँ की बात समझ गया था। अगले दिन स्कूल से आकर जीतू ने देखा, चिड़िया ने उसके बनाए घोंसले से सारे तिनके निकाल लिए थे। उन तिनकों से पास में ही एक नया घोंसला बना लिया था और चिड़िया उस घोंसले में बैठकर खुशी से चहक रही थी। माँ ने जीतू से कहा, देखो आज चिड़िया कितनी खुश है। ये खुशी अपनी मेहनत की है, अपना काम खुद करने की खुशी है। खुद मेहनत करके जो काम किया जाता है उसी में सच्ची खुशी मिलती है। जीतू सोचने लगा कि ये नन्ही सी चिड़िया भी अपना काम अपने आप करती है, किसी पर बोझ नहीं बनती। फिर मैं तो इतना बड़ा हूँ, मैं अपना सारा काम माँ पर क्यों छोड़ूं? मैं भी अपना ज़्यादातर काम अपने आप ही करूँगा।
अब जीतू अपने काम खुद करता है, अपने जूतों पर खुद पॉलिश करता है, खुद अपना स्कूल का बैग लगा कर रखता है। प्यास लगने पर माँ को आवाज़ नहीं देता, बल्कि खुद अपने लिए पानी लेकर आता है। अपनी चीज़ें खुद संभाल कर रखता है। अब उसे माँ से बात बात पे डांट भी नहीं पड़ती, बल्कि माँ तो हर किसी से जीतू की तारीफ़ ही करती रहती हैं।